Hello students, welcome to my YouTube channel. आप देख सकते हैं इस साल इंजीनियरिंग में और डिप्लोमा इंजीनियरिंग में सीटें जो हैं वो घटी हैं, फार्मेसी में जबकि सीटें जो हैं वो बढ़ गई हैं। तो कुल इस साल कितने सीटें हैं, कितने सीटों पर होगा प्रवेश, यह आप देख सकते हैं। बीई में चार सालों में ट्रिपल एट सिक्स सीटें जो हैं वो घट गई हैं और इस साल कुल one one three eight one seats पर आपका एडमिशन होगा। One one three eight one seats पर आपका एडमिशन होगा और काउंसलिंग इसी सीट्स पर होगी। इसमें सारे कॉलेजेस आते हैं छत्तीसगढ़ के जो कि सी एस वी टी यू के एफिलेटेड हैं। C S V T U technical university है और उसी यूनिवर्सिटी के अंडर ही आपकी इंजीनियरिंग, डिप्लोमा इंजीनियरिंग और फार्मेसी कोर्सेज जो हैं वो एफिलेटेड हैं और जितने भी कॉलेजेस में ये कोर्सेज चलते हैं वो सी एस वी टी यू के अंडर ही आते हैं। इस साल इंजीनियरिंग के तीन कॉलेजेस बंद हुए हैं, लेकिन फिर भी इस साल कुल थर्टी थ्री सीट्स पर ही कॉलेजेस पे ही आपका काउंसलिंग होगा। इन्हीं कॉलेजेस में कुछ नए कोर्स भी जो हैं वो शुरू हुए हैं, जैसे कि हमने आपको पहले भी वीडियो में बताया था। इस बार इंजीनियरिंग की सी एस वी टी यू के अंडर भी जो यूनिवर्सिटी है उसके अंडर भी जो सीट्स हैं उसकी भी काउंसलिंग होगी, जो आपको काउंसलिंग के टाइम में, चॉइस फिलिंग के टाइम में आपको दिखाई देगा। अब अब हम यहाँ बात कर लेते हैं डिप्लोमा इंजीनियरिंग की। डिप्लोमा इंजीनियरिंग की सात सौ दो सीटें जो है वो घटी हैं। पहले एट फाइव सेवन टू थी, इस साल सेवन एट सेवन ज़ीरो सीट्स है। सेवन एट सेवन ज़ीरो सीट्स है डिप्लोमा इंजीनियरिंग की। डिप्लोमा इंजीनियरिंग की मैक्सिमम सीट्स जो हैं वो गवर्नमेंट कॉलेजेस में ही हैं और मैक्सिमम हर डिस्ट्रिक्ट में गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक कॉलेजेस हैं। अब बात करते हैं फार्मेसी की। यह फार्मेसी देख सकते हैं, इस बार फार्मेसी कॉलेजों की संख्या बढ़ने के साथ साथ ही सीटें में वृद्धि हुई है। पिछले साल जहां फार्मेसी में फाइव ट्रिपल टू सीट्स थी, वही बढ़कर सिक्स टू फोर सेवन हो गई है। सत्र इक्कीस बाईस में बी फार्मेसी की थ्री वन नाइन टू सीटें हैं। बी फार्मेसी में इस साल एट ट्वेंटी सेवन सीटें बढ़ी हैं। डी फार्मेसी में एक सौ छब्बीस सीटें की वृद्धि हुई है, तो इस साल डी फार्मेसी की कुल सीटें हो गई है two seven four one. M pharmacy में सेवेंटी टू सीट्स बढ़ी है, तो ये कुल सीट्स जो हो गई है वो थ्री वन फोर सीट्स जो है वो हो चुकी है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस साल जो स्टूडेंट्स अपना एग्ज़ाम देंगे, एंट्रेंस एग्ज़ाम सी जी पी टी का, सी जी पी पी टी का और सी जी पी पी एच टी का, उनमें कितनी सीट्स होंगी, कितनी सीटों पे वृद्धि हुई है और कितने कॉलेजेस में ये कोर्सेज जो है वो चलेंगे। यहाँ पर आपको एग्ज़ाम्स देने हैं, जो एंट्रेंस एग्ज़ाम का आपका डेट है, उसके बाद आपका ये काउंसलिंग प्रोसेस जो है वो स्टार्ट होगा रिज़ल्ट आने के बाद में। तो आपको अब पता चल चुका होगा कि इस साल आपको कुल कितने सीटों पर प्रवेश होगा, कुल कितनी सीटें हैं, आपको किन किन कॉलेजेस में कितनी सीटें हैं, ये काउंसलिंग के पहले भी एग्जैक्टली पता चल जाएगा कि किस कोर्स में किस कॉलेज में। फॉर एग्जांपल हम बात करते हैं engineering college, government engineering colleges में, तो वहाँ पे जितने भी कोर्सेज हैं उन कोर्स में कितनी सीटें हैं ये आपको काउंसलिंग के पहले ही पता चल जाएगा वीडियो के थ्रू। तो उम्मीद करते हैं इस वीडियो में जो भी बताया आपको समझ आएगा और आप लोग के लिए हेल्पफुल होगा। तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक करें। अगर आप इस चैनल में नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें इस वीडियोस के लिए। Thank you so much for watching this video.